Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt और आज हम देखेंगे कि क्या है india का SAGAR Initiative। दोस्तों, SAGAR stands for security and growth for all in the region. ये india का एक स्ट्रेटेजिक विजन, विजन है इंडियन ओशन रीजन के लिए और ये india ने 2015 में लॉन्च किया था। SAGAR Initiative से india अपने मैरीटाइम नेबर्स के साथ इकोनॉमिक और सिक्योरिटी कोऑपरेशन को डीपन करना चाहता है और साथ ही साथ उनको असिस्ट करेगा in building their maritime security capabilities. ऐसा करने के लिए india cooperate करेगा अपने मैरीटाइम नेबर्स के साथ through exchange of information, second coastal surveillance, third building of infrastructure and fourth strengthening their capabilities. इसी के साथ साथ SAGAR Initiative से india भी अपने नेशनल इंटरेस्ट को इंडियन ओशन रीजन में सेफगार्ड करना चाहता है ताकि इंडियन ओशन रीजन जो है वो इंक्लूसिव, कोलैबोरेटिव और in respect of international law रहे इंडियन ओशन रीजन में। ये अब देख लेते हैं क्या है सागर विजन की सिग्निफिकेंस। सागर विजन जो है वो प्रोवाइड करता है india को ऐसा मैकेनिज्म जिससे कि india अपने मैरीटाइम नेबर्स के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप्स को एक्सपैंड कर सकता है। वहीं SAGAR Initiative जो है वो इंडिकेट करता है कि india का एक लीडरशिप और रिस्पॉन्सिबल रोल है in the Indian Ocean region और india इस रोल को एक ट्रांसपेरेंट मैनर में, अ, एग्जीक्यूट करेगा through capacity building and capacity enhancement programmes. India का सागर विजन जो, अ, india की दूसरी पॉलिसीज़ हैं उनके साथ कंसोनेंस में है, जैसे कि act east policy, project Sagarmala, project Mausam. वहीं सागर विजन ये भी बताता है कि india के लिए मैरीटाइम इश्यूज जो हैं वो india की फॉरेन पॉलिसी का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी कवरेज रिगार्डिंग सागर विजन। अगर ये आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इंस्टाग्राम और।